अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम और welcome back to my channel. तो ये फैब्रिक मेरे पास पड़ा हुआ था जो पिछले साल मैंने छोटी ईद पे अपना ईद आउटफिट आपके साथ शेयर किया था, तो ये वही सेम फैब्रिक है। ये मैंने दोनों सूट इकट्ठे लिए थे। तो ये मुझे तब सिक्स हंड्रेड का एक सूट मिला था और इसका नाम मुझे शॉप वाले भाई ने बताया था कि ये ग्रिप लिनन है। I don't know, अब इसमें हल्की सी शाइन भी है और काफ़ी एयरी सा फैब्रिक है, मतलब इसे नॉर्मल वेदर में भी वेयर किया जा सकता है। तो ये मेरे पास पिछले साल का ही पड़ा हुआ था फैब्रिक। तो जब मैंने Yumna Zaidi का ये वाला ड्रेस देखा तो मैंने फिर डिसाइड किया कि इस फैब्रिक से ये वाली आउटफिट रिक्रिएट करते हैं। इसके साथ दुपट्टा जो है वो जॉर्जेट में था, लेकिन मैं शफून का दुपट्टा चाह रही थी। प्योर शफून में मुझे सिर्फ वाइट वाला ही मिल रहा था, उसे मुझे फिर डाई करवाना पड़ना था। तो फिर मैंने जो बाज़ार से मिल जाते हैं क्रिंकल शफून में दुपट्टे बने हुए, तो फिर मैंने वही ले लिया था एक। इसमें मतलब सेम कलर नहीं है, उन्नीस बीस का फ़र्क है, पर चल जाएगा इस आउट। लेकिन बाद में मुझे इस फैब्रिक से थोड़ा इशू भी हुआ था, पर वो मैं आपको आगे जाकर बताऊँगी। तो मैंने यहाँ पर शर्ट से स्टार्ट किया है और इसके मैंने स्लीव्स ले लिए हैं। स्लीव्स में मैंने मार्किंग कर ली है सारी। तो शर्ट पे जो हमने पोल्का डॉट्स बनाने हैं, ये जो सर्कल्स बनाने हैं, तो उसके लिए मैंने ये कैप ले लिया है प्लास्टिक जार का। तो इस कैप को मैंने स्लीव के सेंटर में रखा है और इससे मैंने मार्क कर लिया है। तो जो सर्कल हमने बनाया है इसके ऊपर हम पाँच इंच का निशान लगाएंगे और जो निशान हमने पाँच इंच पे लगाया है वहीं से रखकर अब एक निशान ढाई इंच पे लगाएंगे। ऐसे ही दूसरी तरफ ढाई इंच पे लगेगा एक निशान, यानी दोनों तरफ अब मिलाकर यहाँ पर भी पाँच इंच बन गया है। तो जो निशान हमने लगाया था वहीं से उसके बराबर रखते हुए एक सर्कल यहाँ पर बना लेंगे और ऐसे ही दूसरी तरफ जो दूसरा निशान लगाया था उस पर रखकर, तो इस सर्कल के ऊपर से रखकर हम निशान लगा लेंगे ताकि हमें आइडिया हो जाए कि यहाँ पर ये सर्कल ख़त्म हो रहा है। अब यहाँ से रखकर फिर से ऊपर पाँच इंच पे हम निशान लगाएंगे, यानी हमने पाँच पाँच इंच पर फासला रखते हुए हमने ये सर्कल्स बनाने हैं। तो यहाँ पर एक और सर्कल बनेगा। तो मैंने इस स्लीव पर चार सर्कल बनाए हैं। अब यहाँ पर मैं अपना फ्रेम सेट कर लूँगी एक सर्कल पे। अब इनके अंदर काम करने के लिए हमने लेने हैं sequins, और मुझे पहले ये बहुत स्मॉल साइज़ दिखा दिया था भाई ने, फिर मैंने उन्हें कहा कि नहीं मुझे बड़ा वाला इससे दिखाएं, अगर छोटे वाला ले लिया तो फिर तो हो गया काम, मतलब बहुत टाइम लगेगा अगर छोटे वाला हम यूज़ करेंगे। तो फिर मैंने ये बड़े वाला साइज़ ले लिया था। तो मुझे आइडिया नहीं था ना कि कितने सितारे यूज़ होंगे, तो मैं पहले सिर्फ तीन तोला लेकर आई थी कि अगर कम पड़ेंगे तो फिर बाद में हम उस हिसाब से ले लेंगे। तो अब हमारा ये जो सर्कल है, इस सर्कल की लाइन से हम सुई निकालेंगे और एक सितारा उठाएंगे और उसे थोड़ा सा फासला छोड़ते हुए अटैच कर देंगे। अब इसी सितारे के साथ हल्का सा फासला छोड़ते हुए हम सुई ऊपर निकालेंगे और उसके साथ ही सितारा अटैच करेंगे। अगेन हम अब थोड़ा सा फासला छोड़ते हुए सुई निकालेंगे और सितारा पिछले वाले सितारे के बिल्कुल साथ ही हम जोड़ देंगे।
ऐसे ये सितारे आधे आधे पिछले वाले सितारे के ऊपर जाएंगे। तो ऐसे हमने बिल्कुल साथ साथ जोड़ते हुए ये सितारे इस लाइन पे अटैच करने हैं। जब ये लाइन ऐसे हमारी कंप्लीट हो जाएगी तो फिर हमने सुई को पिछले वाली जो हमने लाइन लगाई है बिल्कुल उसके साथ से निकालना है और सितारा हम ऐसे आगे को जोड़ते जाएंगे। तो ऐसे हमने ये लाइंस बनाते हुए सितारों की तो ये पूरा सर्कल फिल करना है। अब यहाँ पर हम अब सेंटर में आ गए, यहाँ पर सिर्फ अब एक ही सितारा लगेगा। स्टैंड से मैंने इसे निकाल लिया है। अब यहाँ पर मैं आपको इसकी बैक साइड दिखा रही हूँ और ऐसे हम अब नीचे से तीन चार स्टिचेस लगाते हुए इसे पक्का कर लेंगे और फिर बाद में इसका धागा काट देंगे। तो हमारी पूरी शर्ट पर ऐसे ही ये सीक्वेंस के ये सर्कल्स बनेंगे, पोल्का डॉट्स बनेंगे और आप देख सकते हैं कितनी शाइन कर रहे हैं ये। तो ये मेरी शर्ट का फ्रंट पीस है और यहाँ पर ये नेक लाइन की जगह छोड़ी हुई है और इस पूरी शर्ट पे मेरे पंद्रह ये सीक्वेंस के सर्कल्स बनाए हैं मैंने, बिल्कुल वैसे ही जैसे स्लीव्स पे हमने पाँच पाँच इंच छोड़कर फासले पे हमने बनाए थे ये सर्कल्स, वैसे ही मैंने इस शर्ट पे भी बनाए हैं। और ये इसका स्लीव है। तो शर्ट का काम हो गया है पूरा, अब बस हमें इसे स्टिच कर लेना है। अब बारी आती है दुपट्टे की। तो दुपट्टे पे भी हमने सर्कल्स बनाने हैं, तो इसके लिए मैंने दुपट्टे को लंबाई में फ़ोल्ड कर लिया है। अब इसके ऊपर सर्कल्स बनाने के लिए मैंने जो कैप लिया है वो पिछले वाले कैप से थोड़ा सा बड़ा बड़ा मैंने इसलिए लिया है क्योंकि दुपट्टा है तो इस पर थोड़े बड़े बड़े ही सर्कल्स अच्छे लगेंगे। तो अब मैं यहाँ फोल्ड वाली साइड से रखते हुए साढ़े तीन इंच पे मार्क कर रही हूँ। अब इस डॉट के बराबर रखते हुए यहाँ पर मैं एक सर्कल बनाऊँगी। अब इस सर्कल के किनारे से रखते हुए मैं सात इंच का फासला छोड़ते हुए दूसरा सर्कल बनाऊंगी। यानी मैंने शर्ट पे पाँच पाँच इंच का फासला छोड़ा था तो दुपट्टे के लिए मैं सात सात इंच का फासला छोड़ रही हूँ। अब नीचे जो दो सर्कल्स बनाए थे उसका मैंने सेंटर ले लिया है और इस सेंटर से रखते हुए ऊपर को मैं अब सात इंच पे एक निशान लगा रही हूँ और इस निशान पर रखते हुए मैंने एक और सर्कल ड्रा कर लिया है। तो ऐसे ही हमने इस साइड पे दो एक दो एक करते हुए सारे सर्कल्स बना लेने हैं। तो अब मैंने ये दुपट्टा दूसरी तरफ टर्न कर लिया है और पिछली साइड पे जो मैंने सर्कल्स पहले ड्रॉ किए थे वो मुझे इस साइड पे बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहे हैं। आपको कैमरे में नज़र नहीं आ रहा होगा लेकिन मुझे पता चल रहा है कि सर्कल अब कहाँ कहाँ बनाना है। मतलब अब मुझे बार बार स्केल से नाप नाप कर मुझे सर्कल्स नहीं बनाने पड़ेंगे। और ऐसे मैंने दूसरी साइड पे आराम से सारे सर्कल्स बना लिए थे। अच्छा जी, दुपट्टे के इन सर्कल्स में हमने सीक्वेंस नहीं लगाने, इसमें हमने पेंट करना है। तो इसके लिए मैंने ये fabric paint लिया है। ये है Art Aptitude के fabric paints और इसका शेड है मैट नाइट। ये वाटर बेस्ड पेंट नहीं है तो इनमें पानी नहीं ऐड होगा, सिर्फ बाइंडर ऐड होगा और वो भी मैंने Art Aptitude का ही लिया है।
तो यहाँ एजाज़ अंसारी की तरह हमने भी अपना प्यारा सा छोटा सा बाउल ले लिया है पेंट मिक्स करने के लिए। अच्छा, आप लोग अक्सर एक मिस्टेक करते हैं और वो ये कि आप fabric paints लेते हैं और उसे डायरेक्ट अपने जो आपका दुपट्टा होता है उस पर आप पेंट करना स्टार्ट कर देते हैं और फिर जब वो पेंट ड्राई हो जाते हैं फिर आप लोग परेशान होते हैं कि ये पैची हो गया, ये ऐसा हो गया। तो आप जब भी पेंट मिक्स करें तो उसे पहले किसी और fabric पे पेंट करके उसे ड्राई करके चेक कर लिया करें ताकि आप पता चल जाए कि ये ड्राई होकर कैसा लगेगा, आपके पेंट की कंसिस्टेंसी अच्छी है या नहीं। तो ऐसे कम अज़ कम आपका दुपट्टा तो ख़राब नहीं होगा ना। तो यहाँ पर भी मैंने अपना पेंट चेक करने के लिए शिफॉन का fabric ले लिया है और उस पर पेंट अप्लाई करके देखा था और, और देखिए यहाँ पर मेरे साथ भी ये मसला हो गया, पेंट ऐसे फैलना स्टार्ट हो गया था हल्का हल्का ना। ये पिस्ता कलर है तो इस पर शायद आपको इतना नज़र ना आ रहा हो, लेकिन वो वाइट कलर है, ऑफ वाइट कलर है तो उस पर ज़्यादा फील होगा। तो फिर मैंने Art Aptitude से ही बात की, उन्हें मैंने बताया कि मेरा पेंट ऐसे फैल रहा है, तो उन्होंने भी मुझे बताया कि ये fabric का इशू है। एक तो ये कि शिफॉन अच्छी वाली नहीं है, प्योर वाली नहीं है, और दूसरा ये कि क्रिंकल शिफॉन जो होती है वो वैसे भी मसला करती है। तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप पहले गुट्टा की आउटलाइन दें और फिर उसमें आप पेंट करें तो आपका पेंट नहीं फैलेगा। तो यहाँ पर मैंने ये ब्लैक गुट्टा ले लिया है, Art Aptitude का ही है ये। तो इसकी पहले हम आउटलाइन करेंगे। सर्कल हमें परफेक्ट चाहिए ना, तो हाथ स्टेबल रखते हुए जल्दी से बस इसे शेप में ड्रॉ कर लिया मैंने सर्कल को। और मैं चाह रही थी कि जब मैं इसके अंदर पेंट करूँ तो ये आउटलाइन अलग सी नज़र ना आए, तो इसके लिए मैंने तो इसके लिए मैंने ये बहुत बारीक सा ब्रश ले लिया है और जहाँ से ये गुट्टा मतलब मोटा मोटा था तो वहाँ से मैंने इसको मतलब ब्रश से क्या कहेंगे नीट कर लिया उसको। जहाँ से मुझे मोटा लग रहा था वहाँ से मैंने उसको थोड़ा कम कर दिया या जो भी है। तो पहले हम इस गुट्टा को ड्राई करेंगे, यानी हेयर ड्रायर ले के तो मैंने इसे पहले ड्राई किया था, फिर इसके बाद मैंने इसके अंदर पेंट करना स्टार्ट किया था। तो फिर मैंने ऐसे ही तीन तीन फ्रेम्स लगाकर ताकि जल्दी काम हो जाए, एक ही बारे में तीन तीन सर्कल बनाकर उन्हें ड्राई करके निकाल लेती थी। और काफ़ी कोशिश के बाद भी बिल्कुल परफेक्ट सर्कल्स नहीं बने, लेकिन फिर भी नीट बन गए हैं। और यहाँ पर मेरा पूरा दुपट्टा भी कंप्लीट हो गया है। अच्छा, इस दुपट्टे के साथ बॉर्डर भी बना हुआ है और उस बॉर्डर में ब्लैक रॉ सिल्क का पैच दिया है, लेकिन मैंने उसकी जगह ऑर्गेन्जा ले लिया है और उसकी मैं पट्टी लगाऊंगी साथ। और दूसरा इस पे लगेगी sequins वाली लेस, और उसके लिए मैंने दुकान पे बहुत सारी लेसेस देखी थी, लेकिन मुझे सेम एग्जैक्ट नहीं मिल रही थी। एक मुझे ये लेस मिली थी तो मैं सोच रही थी कि इसकी जो लड़ियाँ हैं ना sequins वाली, इन्हें मैं काट काट कर तो ऐसे लाइंस बनाकर तो मैं ये लगा लूँ, लेकिन फिर ये बहुत ज़्यादा काम बन जाना था, तो फिर मतलब टाइम बहुत लग जाता ना, तो फिर मैंने इसे भी छोड़ दिया। और मुझे एक सेम लेस मिली भी, लेकिन उस पर सिल्वर कलर के sequins लगे हुए थे, तो वो भी नहीं यूज़ हो सकती थी। तो मेरा ये है कि अगर एक चीज़ नहीं मिल रही ना तो मैं उसे ढूंढने के लिए पूरा बाज़ार नहीं फिरूंगी, जो मुझे उसके अल्टरनेटिव मिलेगा मैं वही ले लूँगी। तो यहाँ पे मुझे भाई ने ये वाली लेस दिखाई थी, मतलब अब शर्ट पे भी और दुपट्टे पे भी बस सर्कल्स ही हैं, तो अगर उस पर सर्कल्स वाली लेस भी लग जाएगी तो कोई मसला नहीं है ना। अब नहीं मिल रही लाइंस वाली तो मैं क्या करूँ। और ये अच्छी भी लग रही थी, भाई ने ऐसे दिखाया था कि भाई आपके वाइट दुपट्टे पे ये ऐसी लगी हुई अच्छी लगेगी, तो मैंने कहा ठीक है आप हमें दे दें। तो फिर मैं बस ये दुपट्टे के लिए मैंने ये वाली लेस ले लिया और ऐसे ये पहले ब्लैक कलर की पट्टी आएगी और उसके साथ फिर हम ये वाली लेस लगाएंगे। तो ये सिलाई वाला काम है, तो ये मैं आपको करके तो बाद में दिखाती हूँ। अच्छा जी, ये हो गया हमारा दुपट्टा कंप्लीट, पट्टी भी लगा लिया ऑर्गेन्जा की और साथ में लेस भी। और दुपट्टा तो इसका माशाल्लाह से बहुत ही हसीन बना है। खाली पट्टी से इतना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन लेस लगाकर इसकी लुक ही चेंज हो गई थी, बहुत अच्छा लग रहा था ये दुपट्टा। और ये हमारी शर्ट स्टिच कर लिया है मैंने इसे, बिल्कुल सादा शर्ट है। और दुपट्टे वाली जो लेस थी वो थोड़ी सी बच गई थी, तो वो मैंने ऐसे स्लीव्स पे लगवा ली है। अच्छा, इसके साथ जो ट्राउज़र है वो है खड़ी शलवार। तो मुझे ना तो इसके बारे में पता था और यूट्यूब पे भी मैंने सर्च किया तो मुझे कुछ खास मिला नहीं, बट I guess ये बेल्ट वाली शलवार है पहुँचे पे फ्यूजिंग के साथ, पर मुझे पसंद नहीं तो मैंने बस सादा ट्राउज़र बनवाया है इसके साथ। तो जी ये है हमारी outfit, कंप्लीट outfit. तो जब भी आप कुछ रिक्रिएट करते हैं तो आपका प्रोसेस बहुत स्मूथ नहीं होता, कुछ ना कुछ मसले होते ही रहते हैं साथ में, मगर एंड रिजल्ट जो आपको मिलता है वो देख के आपका दिल खुश हो जाता है। एंड आप लोगों ने जो मेरे ब्लैक outfit पे जो नेक लाइन पे आप लोगों ने कमेंट्स किए हैं उन्हें पढ़कर तो मेरा दिल वाकई बहुत खुश हो गया। आपके इतने अच्छे रिस्पॉन्स के लिए thank you so much and I hope आपको ये outfit भी अच्छी लगी होगी। Thank you for watching, bye.